Natural numbers. Natural number, natural number इन्हें नाम किस लिए कहा गया? जब भी आप अगर 10 लोगों से मिलेंगे या 5 लोगों से मिलें या 2 लोगों से मिलें, आप उनसे काउंटिंग करने के लिए बोलिए, वो काउंटिंग 1 से स्टार्ट करेंगे। 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 5, कंटिन्यू आगे चलते जाएंगे। तो जो काउंटिंग नंबर हैं, यानी कि नेचुरली काउंटिंग कहाँ से शुरू होती है हमारी? 1 से शुरू होती है। तो जो ऑल काउंटिंग नंबर्स हैं वो क्या कहलाते हैं हमारे? Natural number. All counting numbers started from 1 are known as natural number. तो सभी काउंटिंग नंबर हमारे क्या होते हैं? नेचुरल नंबर होते हैं। और इनके सेट को, इनके सेट को क्या करते हैं? कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। कैपिटल एन में क्या क्या होंगे हमारे पास? 1 से लेके कंटिन्यू आगे सभी डिजिट होंगे। और यहाँ पे सबसे छोटी नेचुरल नंबर जो होती है, लोएस्ट नेचुरल नंबर होती है, वो 1 होती है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, होल नंबर। देखिए होल नंबर क्या है ये जानना है हमें। देखिए होल नंबर है क्या? होल नंबर ऐसी नंबर हैं जब नेचुरल नंबर के साथ ज़ीरो को भी इंक्लूड कर दिया जाए, जब नेचुरल नंबर के साथ ज़ीरो को भी इंक्लूड कर दिया जाता है तो क्या मिलती है हमें? Whole number. Whole numbers are the set of numbers that include zero plus the set of natural number. यानी कि नेचुरल नंबर के सेट में जीरो को भी जब इंक्लूड कर देते हैं तो क्या बन जाती है हमारे पास? होल नंबर। और होल नंबर के सेट को कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। अच्छा, इन्हें होल नंबर ही क्यों कहा गया है? आपके अंदर ये सवाल उठ सकता है। देखिए, आ, जीरो से लेके 9 तक के डिजिट लिख गए हमारे पास, ठीक है। ये 9 डिजिट ऐसे होते हैं कि इन ये कम कंप्लीट हो जाती है इन डिजिट्स के अंतर्गत, यानी कि जितने भी होल नंबर हैं इनके अंतर्गत कोई भी आप डिजिट बनाओगे, कोई भी नंबर बनाओगे, सारी नंबर यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। यानी कि 0 से 9 तक के डिजिट ही तो होते हैं, तो इन्हें हम क्या कहते हैं? ये हमारे होल नंबर होते हैं। यानी कि जो डब्लू, कैपिटल डब्लू है, ये होल नंबर इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अलावा कोई डिजिट नहीं है जो किसी भी नंबर को बनाने में मदद करें। तो यही 0 टू 9 इतने अपने पास डिजिट हैं जिनकी मदद से हम क्या करते हैं, कोई बड़ी से बड़ी नंबर बना सकते हैं। तो इसलिए होल नंबर के सेट को, इनको होल नंबर कहा गया कि यानी कि नम संख्याएं जो होती हैं पूर्ण, हिंदी में पूर्ण बोलते हैं, कंप्लीट हो जाती हैं। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे slide inter, integers. An integer is whole number, an integer is a whole number not a fractional number. यानी कि फ्रैक्शनल नंबर को छोड़ दो, फ्रैक्शनल नंबर को छोड़ दो। That can be positive, negative और zero. It is denoted by, it is denoted by capital Z और कैपिटल I, या तो इसे कैपिटल जेड से डिनोट कर दीजिए या कैपिटल I से। यानी कि इंटीजर क्या होता है, हमारा सेट होता है किसका, फ्रैक्शनल नंबर को छोड़ देना है। फ्रैक्शनल यानी कि डिनोमिने-, न्यूमरेटर बाई डिनोमिनेटर के फॉर्म में जो लिखी गई संख्या है उन्हें छोड़ देंगे। इसके अलावा जितनी भी हमारे पास पॉजिटिव, नेगेटिव और उसके साथ में जीरो को मिला के जो हमारा कलेक्शन बनेगा उसे हम क्या बोलते हैं, इंटीजर्स बोलते हैं। आपने बहुत पहले नंबर लाइन पढ़ी होगी, नंबर लाइन पढ़ी है, ये हमारी नंबर लाइन है। मिडल में ज़ीरो होता है, इधर 1 2 three four five, continue number आगे बढ़ती जाती हैं। Minus one, minus two, minus three, इधर माइनस की संख्या है माइनस फोर। तो इधर की जो नंबर होती हैं इन्हें क्या बोलते हैं हम? पॉजिटिव इंटीजर। इन्हें क्या बोलते हैं? सॉरी, निगेटिव इंटीजर। इन्हें क्या बोलते हैं? Negative integer. Negative negative integer. Left side के नंबर जो होते हैं उन्हें निगेटिव इंटीजर बोलते हैं और इन्हें क्या बोलते हैं? पॉजिटिव इंटीजर बोलते हैं राइट साइड। और जीरो क्या है? Zero is neither negative nor positive, ना तो ये निगेटिव है ना और पॉजिटिव है। नेक्स्ट स्लाइड डिस्कस करते हैं। रेशनल नंबर। देखिए रेशनल नंबर होती क्या है, आपने पढ़ा भी है, सारी चीज़ें लगभग लगभग आपने पढ़ रखी हैं। देखिए रेशनल नंबर होती क्या है। Any number that can be expressed in the form of P by Q are called rational number, where P and Q are integers and Q not equal to zero. यानी कि P बाई Q के रूप में लिखी गई सभी नंबर क्या होती हैं? रेशनल नंबर होती हैं, जहाँ पे Q not is equal to zero, यानी कि डिनोमिनेटर कभी जीरो नहीं होना चाहिए। अगर डिनोमिनेटर जीरो हो गया तो फिर वो रेशनल नंबर नहीं है, अनडिफाइंड फॉर्म मिल जाएगा। भाई अगर ये p बाई ज़ीरो होता और इसे हम अनडिफाइंड कहते और हम इसे बोल भी रहे हैं अनडिफाइंड और इसे हम डिफाइन करके बता भी रहे हैं इरेशनल नंबर है, नहीं, तो ये अनडिफाइंड है तो अनडिफाइंड ही रहेगा। नेक्स्ट देखेंगे, पहले इसे एक बार और समझते हैं। Any number that can be expressed in the form of p by q are called rational number, where p and q are integers and q not is equal to zero. P by q के रूप में लिखी गई सभी नंबर रेशनल नंबर होती हैं जहां पे q not equal to zero यानी कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। Real number can also be expressed by using terminating decimal और रिपीटिंग Decimal, यानी कि रियल नंबर्स को टर्मिनेटिंग Decimal या रिपीटिंग Decimal के रूप में एक्सप्रेस्ड किया जा सकता है। जैसे टू बाई सेवन, देखो पी बाई क्यू के रूप में लिखिए, डिनोमिनेटर देखो जीरो तो नहीं है, नहीं है, सेवन है, क्योंकि जीरो बाई वन, तो जीरो बाई वन को भी हम लिख सकते हैं denominator, numerator by denominator, zero by one लिख दिया हमने, तो ये क्या है, जीरो क्या है, इंटीजर है, दोनों इंटीजर होना चाहिए, मीन्स न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दोनों में इंटीजर्स होने चाहिए, तो ये भी हमारी रेशनल नंबर है। माइनस का वन बाई थ्री, ये भी हमारा रेशनल नंबर है। Good, next next slide discuss करेंगे। इरेशनल नंबर, जो रेशनल नहीं है वो इरेशनल होगा, यानी कि जो पी बाई क्यू के फॉर्म में ना लिखा जा सके वो इरेशनल होगा। Irrational numbers are any number that can not be expressed as A by B, यानी कि ए बाई बी के रूप में, यानी कि पी बाई क्यू के रूप में जिन्हें नहीं लिखा जा सकता वो हमारी क्या है, इरेशनल। यानी कि जिनका डिनोमिनेटर नहीं लिखा जा सकता उन्हें क्या बोलेंगे हम, इरेशनल बोलेंगे।
They are expressed as non terminating non repeating decimal, यानी कि इन्हें हम नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, ना तो टर्मिनेट करेंगे यानी ना तो ख़त्म होने वाली, ना रिपीटिंग नॉन रिपीटिंग, ना तो रिपीट होती हैं, ना कोई ग्रुप रिपीट होता है, ना कोई डिजिट रिपीट होता है। Decimal that go on forever without repeating a pattern, यानी कि बिना किसी रिपीटिंग पैटर्न के ये होती हैं नंबर हमारी। कौन सी? इरेशनल नंबर। जैसे देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे लिखा गया है zero point three four three three four three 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 four three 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 four, continue, कोई सीक्वेंस नहीं मिल रहा है, ना तो कोई डिजिट रिपीट हो रहा है और ना तो कोई डिजिट्स रिपीट हो रहा है, ना कोई ग्रुप रिपीट हो रहा है, डिजिट्स का ग्रुप रिपीट हो रहा है। यही सेम यहाँ पे है। पाई का जो भी वैल्यू होती है वो भी हमारी क्या होती है, तीन दशमलव एक चार एक कंटिन्यू आते चलती जाएगी, कभी ख़त्म ही नहीं होती, कोई भी डिजिट कभी भी आता। रूट टू, रूट टू की वैल्यू एक दशमलव एक चार एक कंटिन्यू आगे बढ़ते जाओगे, डिजिट मिलते चले जाएंगे। तो ये सभी इरेशनल नंबर होती हैं, चूँकि इनका डिनोमिनेटर हम डिफाइन नहीं कर सकते। अब ये नंबर अगर यहाँ से कंप्लीट हो गई होती यानी कि टर्मिनेट हो गई होती तो हम इसका डिनोमिनेटर लिख देते, लेकिन ऐसी सिचुएशन नहीं है, कंटिन्यू बता रहा है कि अभी आगे नंबर चालू है, तो ये क्या होगी, इरेशनल नंबर होगी। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, Real number, real numbers. देखिए Real नंबर्स क्या होती हैं, अ सेट ऑफ ऑल। आप रेशनल और इरेशनल दोनों जान चुके हैं, अब आपके लिए बहुत आसान होगा जानना। A set of all rational irrational numbers, number होना चाहिए था N U M B E R S, is called real number. यानी कि रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर के कलेक्शन को क्या बोलते हैं, Real नंबर। और इनके सेट को कैपिटल आर से डिनोट करते हैं, इनके सेट को कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। Real नंबर टू टाइप्स की होती हैं, क्योंकि एक हमारा हो गया रेशनल, दूसरा क्या हो गया इरेशनल नंबर। रेशनल के अंतर्गत आ जाते हैं हमारे इंटीजर, होल नंबर भी हो गई, नेचुरल नंबर हो गई। अच्छा, होल नंबर के अंदर यानी कि all, all natural numbers are whole number. देखिए सर्कल से समझने की कोशिश करिए, ये एक सर्कल है, यहाँ नेचुरल नंबर है, इसके बाहर होल नंबर है, यानी कि होल नंबर के अंदर नेचुरल नंबर होती हैं, यानी कि all natural numbers are whole number. इसके बाद इंटीजर्स के अंदर देखिए नेचुरल नंबर भी हैं और होल नंबर भी हैं, यानी कि all integer, all natural numbers are integer, all whole number are integers, और all integers are rational number, ये भी कह सकते हैं। देखिए कई पॉइंट क्लियर हो रहे हैं। Are natural number, all natural numbers are rational number, all whole number are rational number, all integers are rational number. ये पॉइंट्स आपको याद रखना है। इरेशनल नंबर, अब इनकी सभी की डेफिनेशन देखेंगे, आगे देखते हैं। Decimal expansion of real numbers, यानी कि Real नंबर का जो Decimal expansion होता है उसे देखते हैं। देखो Real नंबर का जो Decimal expansion होता है ना, टू टाइप्स का होता है, टू टाइप्स का होता है।
फर्स्ट टर्मिनेटिंग Decimal, दूसरा non terminating Decimal. Terminating Decimal और नॉन टर्मिनेटिंग Decimal. टर्मिनेट का मतलब होता है एंड, यानी कि ख़त्म हो जाना, यानी कि कुछ डिजिट्स के बाद नंबर ख़त्म हो जाएगी। नॉन मीन्स नहीं, टर्मिनेटिंग मतलब ख़त्म ना हो, यानी कि ख़त्म होना, यानी कि जो ख़त्म ना हो उन्हें नॉन टर्मिनेटिंग Decimal बोलेंगे। तो जो टर्मिनेट हो गई उसका कोई दिक्कत नहीं, वो नंबर टर्मिनेटिंग Decimal expansion के नाम से ही जानी जाएगी। लेकिन जो नॉन टर्मिनेटिंग है उसमें भी दो टाइप होते हैं। एक वो डिजिट देखे होंगे कि अगर आप वन बाई थ्री को डिवाइड करते हो तो आता है point three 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 continue आती चली जाएगी नंबर। कुछ डिजिट्स ऐसे होते हैं जैसे रूट टू की वैल्यू निकालते हो तो कोई भी डिजिट कभी भी आ जाता है। तो जो वन बाई थ्री यानी कि पॉइंट थ्री थ्री हो रहा था, एक डिजिट या किसी डिजिट्स का ग्रुप रिपीट कर रहा है, तो हम इसे बोलते हैं, इसे बोलते हैं non terminating repeating Decimal. Non terminating repeating Decimal, repeating को हम रिकरिंग भी बोल सकते हैं, non terminating recurring Decimal expansion, और इसे बोलते हैं non terminating non repeating Decimal, यानी कि ना तो टर्मिनेट होगा, यानी कि ना तो ख़त्म होगा और ना तो रिपीट होगा, मीन्स कभी भी डिजिट, कोई भी डिजिट कभी भी आ जाए, आ जाएगा। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। टर्मिनेटिंग Decimal expansion एग्जांपल भी देखेंगे, डेफिनेशन भी देखेंगे। Terminating Decimal are those numbers which end after Decimal point, यानी कि वो नंबर जो Decimal पॉइंट के बाद ख़त्म हो जाती हैं, Decimal पॉइंट के बाद जो नंबर ख़त्म हो जाती हैं उन्हें क्या बोलेंगे, टर्मिनेटिंग Decimal expansion. जैसे देखो 0.5 ख़त्म हो गया एक डिजिट के बाद, Decimal के बाद। 2.456 456, दो तीन डिजिट के बाद ये भी ख़त्म। वन एक सौ तेईस दशमलव फोर फाइव सिक्स, ये भी तीन डिजिट के बाद ख़त्म हो गया। ये सभी एग्जाम्पल जो है टर्मिनेटिंग डेसिमल्स के हैं, यानी कि ये नंबर्स Decimal के कुछ पॉइंट्स के बाद ख़त्म हो जाती हैं। नेक्स्ट देखेंगे नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग Decimal. देखिए non terminating Decimal repeating Decimal में क्या होगा, रिपीटिंग यानी कि एक डिजिट या डिजिट्स का ग्रुप, डिजिट्स का ग्रुप, जैसे कि 1 2 3, फिर से 1 2 3, फिर से 1 2 3, फिर से 1 2 3, ये रिपीट करेगा तो इन्हें हम बोलेंगे नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग Decimal. और non terminating repeating Decimal that does not end up and continue with a specific number or a number group, यानी कि किसी नंबर के ग्रुप को रिपीट करेगा कंटिन्यू या कोई डिजिट रिपीट होगा। फॉर एग्जांपल वन बाई थ्री को लिखेंगे zero point three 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 dot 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 continue, यहाँ पे जो थ्री डिजिट से बाद कंटिन्यू रिपीट हो रहा है। या एक एग्जांपल और ले सकते हो, पॉइंट आ गया 1 2 3 1 2 3 1 2 3 कंटिन्यू, ये ग्रुप, ग्रुप रिपीट हो रहा है, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 कंटिन्यू आ रहा है। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे non terminating non repeating Decimal. Non terminating non repeating Decimal, ना तो टर्मिनेट हो रहा है, ना तो मतलब नंबर खत्म हो रही है और ना रिपीट हो रही है तो इसे क्या बोलेंगे, non terminating non repeating, non terminating non repeating. A decimal number that continuous endlessly with number of group repeating endlessly, यानी कि इसमें क्या होगा, ना तो कोई नंबर, कोई भी डिजिट कभी भी आ जाएगा। Decimal of the this type can not be represented as fraction as a result are irrational number, यानी कि इसमें क्या होगा, रिजल्ट जो होगा वो इरेशनल होगा। क्यों? क्योंकि इसके डिजिट्स का डिनोमिनेटर नहीं लिख सकते, क्योंकि ये नंबर जब खत्म नहीं होगी कंटिन्यू, अगर या तो कोई ग्रुप रिपीट करता या कोई डिजिट रिपीट करता तो हम इसका डिनोमिनेटर लिख सकते थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा, कोई भी डिजिट कभी भी आ जाता है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, non terminating non repeating decimal. Ninth में आपने पढ़ा भी है, ये पाई की वैल्यू होती है तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ दो छः पाँच चार, कंटिन्यू चलते जाएंगे, डिजिट्स आप करते जाओ, खत्म ही नहीं होगा। ई, ई होता है हमारा एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट होता है, इसकी वैल्यू होती है two point seven one eight two eight one eight two, continue आगे चलती चली जाएगी। तो ये सारी वैल्यूज़ क्या होती है, non terminating non repeating decimal के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे, आते हैं अब अपने टेंथ के सिलेबस में, यूक्लिड डिवीज़न लेमा। देखिए सबसे पहला बात कि आपको बता दें हम कि यूक्लिड डिवीज़न लेमा में लेमा क्या है। अब देखो लेमा, लेमा क्या होता है, lemma is a proven statement used for proving another statement, यानी कि लेमा क्या होता है, एक पहले से प्रूव एलिमेंट होता है, एक पहले से प्रूव स्टेटमेंट होता है जिसकी मदद से हम दूसरे स्टेटमेंट को प्रूव करते हैं। तो lemma is a proven statement used for proving another statement. अब आप कहोगे कि यूक्लिड डिवीज़न क्यों क्या है फिर, तो यूक्लिड हमारे मैथमेटिशियन थे और डिवीज़न भाग को कहते हैं। लेमा क्या है हमारी, लेमा हो गया प्रूवन स्टेटमेंट, यानी कि यूक्लिड के द्वारा डिवीजन का एक प्रूवन स्टेटमेंट दिया गया था जिसे हम जानते हैं यूक्लिड डिवीजन लेमा के नाम से। है क्या ये, समझेंगे पहले, उससे पहले आपको समझाने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि आपने दो डिजिट, एक डिजिट लिया फाइव बाई टू, पाँच बटा दो, फाइव बाई टू, आपको टू से डिवाइड किया, आपने टू से डिवाइड किया, टू से डिवाइड किया किसको, फाइव को। क्वोशेंट यहाँ पे आया दो, दो दूनी चार, डिवाइड घटाया गया, घटाने पे आ गया हमारे पास एक, रिमाइंडर कितना आया एक। तो यहाँ पे डिविडेंड कितना है, डिविडेंड जो है वो फाइव है, डिविडेंड कितना है फाइव, डिविडेंड कितना है फाइव, और कोशिएंट कितना है फाइव, डिवीजर कितना है टू, सॉरी कोशिएंट कितना है टू, रिमाइंडर कितना है, रिमाइंडर है वन, रिमाइंडर है वन। तो हमने एक बहुत पहले बात पढ़ी थी कि डिविडेंड इज इक्वल टू होता है divisor into quotient plus remainder. देखते हैं तो इसे हम क्या करेंगे, डिविडेंड कितना है हमारे पास पाँच, बराबर क्या होता है क्वोशेंट into divisor plus remainder, जोड़ दो, दो दूनी चार एक पाँच, तो ये होता है। और इसे ही बोलते हैं यूक्लिड डिवीज़न लेमा। ये दिया था यूक्लिड जी ने, ये जो डिवीज़न वाली आप प्रक्रिया देख रहे हो ना, इसको यूक्लिड जी ने दिया था। और एक बात इन्होंने बताया था, जो रिमाइंडर होगा हमेशा जीरो या जीरो से बड़ी संख्या होगी, लेकिन डिवीजर से हमेशा छोटा होगा, बिल्कुल छोटा होगा। यार यहाँ पे तीन आ जाता तो इसका मतलब भाग एक बार और जा रहा था, तो हम क्या करेंगे, जब भी तो हम एक बार और ले जाते तब भी रिमाइंडर एक ही बचता। तो हमें क्या करना है, बेसिकली ये जानना है, यूक्लिड डिवीज़न लेमा को समझते हैं। स्टेटमेंट क्या कहता है, if two positive integers a and b then there exist unique integers q and r such that which satisfied the condition. यानी कि कह रहा है ए और बी हमारे पास दो पॉजिटिव इंटीजर हैं, there exist unique integer q and r, और इनकी वजह से डिवाइड करने पे हमें दो इंटीजर्स और मिले। यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे क्या किया गया, दो पॉजिटिव इंटीजर्स थे, एक बी था एक ए, तो हमने बी से ए को डिवाइड किया, यानी कि बी को हमने डिवीज़र ले लिया और ए को डिविडेंड ले लिया। इस कंडीशन पे कुछ टाइम्स गया होगा, कितने टाइम डिवाइड हुआ होगा, हमने मान लिया क्वोशेंट हमारा क्यू रहा होगा। फिर यहाँ पे कोई नंबर आई होगी जिसको इसे घटाया गया होगा, वहाँ पे घटाने पर रिमाइंडर कितना आ गया, आर। तो हम बस वही अपना फार्मूला लगाएंगे, डिविडेंड, यानी कि डिविडेंड मतलब यहाँ पे क्या है, ए, डिविडेंड क्या है, A is equal to divisor, divisor कितना है बी, क्वोशेंट कितना है क्यू, प्लस रिमाइंडर आर। तो यूक्लिड डिवीजन लेमा यही है, कह रहा है ए बराबर B Q plus R, where R क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा या जीरो के बराबर होगा। आर क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा या जीरो के बराबर होगा, लेकिन डिवीजर से छोटा होगा। डिवीजर से क्या होगा, हमेशा छोटा होगा, डिवीजर से हमेशा छोटा होगा। ये कंडीशन होती है यूक्लिड डिवीजन लेमा की, यूक्लिड डिवीजन लेमा की ये कंडीशन होती है, इसे आप याद करोगे। यानी कि R is greater than equal to zero but less than divisor, यानी कि बी से क्या होगा, छोटा होगा। एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल लिया गया है, nine is the divisor, fifty eight is the dividend, six is the quotient, four is the remainder. इस कंडीशन में क्या होगा, वही अपना काम करना शुरू करते हैं। डिवीजर क्या हमारा नाइन, नाइन से डिवाइड करो भाई, नाइन से डिवाइड करो, नाइन से डिवाइड किया हमने, किसको करना है, फिफ्टी एट को। हाँ जी, फिफ्टी एट को डिवाइड किया, कितनी बार आ जाएगा, सिक्स टाइम, कितना आएगा फिफ्टी फोर, सब्ट्रैक्ट करो कितना बचेगा, यहाँ पे फोर बचेगा, फोर बचेगा। हाँ भाई, डिविडेंड कितना आ गया, डिविडेंड कितना फिफ्टी एट, डिवीजर कितना है नाइन, और सिक्स क्या है क्वोशेंट, और रिमाइंडर कितना है फोर। तो यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए आप, डिविडेंड इज इक्वल टू क्या होता है, divisor, divisor into quotient plus remainder. तो फिफ्टी एट इज इक्वल टू हो जाएगा नाइन इंटू सिक्स प्लस फोर। यही है हमारा यूक्लिड डिवीज़न लेमा, जिसकी मदद से हम एच सी एफ निकालेंगे और बेहतरीन और आसान तरीके से। चलिए अब समझते हैं यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम। देखिए कुछ भी अंतर नहीं है, Euclid division algorithm Euclid division lemma पे ही आधारित है। लेमा के ही कई स्टेप, एक से एक से ज़्यादा स्टेप, जब भी एक से ज़्यादा स्टेप लेमा के यूज किए जाएंगे तो उसे हम यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम का नाम दे देंगे। चलिए देखते हैं। To obtain the HCF of two positive integers से सी एंड डी, दो पॉजिटिव इंटीजर ले रहे हैं, एक सी है दूसरा डी है। फॉलो द स्टेप बिलो। हम क्या करेंगे, दो चीज़ें ले रहे हैं सी और डी, दो पॉजिटिव इंटीजर्स। अच्छा एक बड़ा होगा इसमें, बिल्कुल हमको एचसीएफ निकालना है। हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं जो सी है वो क्या है, बड़ा है डी से, यानी कि अब हम क्या करेंगे, जब ये बड़ा है सी बड़ा है डी से, तो हम एक काम करेंगे, डी से डिवाइड करेंगे, डी से डिवाइड करेंगे सी को, डी से डिवाइड करेंगे सी को, पता चला क्यू टाइम्स गया होगा, घटाया गया होगा, रिमाइंडर आर आया होगा, और हमारा आर क्या हो जाएगा यहाँ पे, आर क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो से क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू होगा बट लेस देन डी, यानी कि डिवीजर से छोटा होगा, और इसे हम लिखेंगे सी बराबर डी क्यू प्लस आर। अब हम चेक करेंगे इस कंडीशन पे जो हमारा रिमाइंडर आया है, जो रिमाइंडर आया है वो ज़ीरो है कि नहीं। ज़ीरो होगा तो ठीक है, नहीं होगा अगर ज़ीरो तो फिर से फर्दर हम डी और आर में यही काम करेंगे। चलिए फिर हम क्या करेंगे, आर से डिवाइड करेंगे डी को, और जो लास्ट में जहाँ पर रिमाइंडर जीरो जिससे मिलेगा, जिस डिवीजर से हमें रिमाइंडर जीरो मिलेगा उसे ही एचसीएफ घोषित कर देंगे। If R is equal to zero, D is HCF of C and D. If R not is equal to zero, apply the division lemma to D and R, यानी कि अगर डी जीरो नहीं मिल रहा, यानी कि रिमाइंडर अगर हमें जीरो नहीं मिल रहा, तो हम फिर से यूक्लिड डिवीजन लेमा का उपयोग करेंगे डी और आर के लिए। Continue the process till remainder is zero, और ये काम तब तक करेंगे जब तक हमें रिमाइंडर जीरो ना मिल जाए। The divisor at the stage will be required HCF, यानी कि लास्ट तक जो डिवीजर होगा उस स्टेज तक ले जाएंगे जहाँ पे रिमाइंडर जीरो मिल जाएगा, वहाँ पे हमें मिल जाएगा एचसीएफ यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इस कंडीशन में दिस एल्गोरिथम वर्क, अभी कंटिन्यू क्लियर जब एग्जांपल करेंगे तो सारी चीज़ें समझ में आएंगी। The algorithm work because HCF C and D, देखिए HCF of C and D का जो एचसीएफ होगा वही एचसीएफ होगा डी और आर का। जितने भी डिजिट्स आएंगे नए नए हमारे पास जो रिमाइंडर, जो रिमाइंडर बनेगा हमारा नया डिवीजर, पुराना डिवीजर जो है वो हमारा डिविडेंड बनेगा। इस कंडीशन में जितने भी आएंगे सभी का एचसीएफ क्या होता है, सेम होता है। Where the symbol HCF C and D notes the HCF of C and D, यानी कि एचसीएफ जो होता है यानी कि highest common factor of C and D से पढ़ेंगे। नेक्स्ट, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। देखिए फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक कहती क्या है, every composite number can be expressed as a product of primes and this factorization is unique apart from the order in which the prime factors occur. आप समझिए, इसे समझिए। देखिए फंडामेंटल थ्योरम ऑफ, अ, फंडामेंटल थ्योरम जो है आपकी वो कहती है कि कोई भी कंपोजिट नंबर, अब आप बात करोगे कंपोजिट नंबर है क्या, तो कंपोजिट नंबर ऐसी नंबर होती है जिसकी मोर देन टू फैक्टर हो, यानी कि एक संख्या एक और एक के अलावा वो स्वयं, एक तो एक हो गया यानी कि वन और वो स्वयं यानी कि वन और सेल्फ के अलावा भी अगर उसका एक फैक्टर है तो हम उसे कंपोजिट नंबर बोलेंगे। जैसे, जैसे देखिए यहाँ पे पहला कंपोजिट नंबर फोर, पहला कंपोजिट नंबर, कंपोजिट नंबर क्या होता है फोर। देखो ये वन से भी कट जाएगी, फोर से भी कट जाएगी, टू से भी कट जाएगी, तो मोर देन टू फैक्टर जिसके भी होंगे उसे हम कंपोजिट नंबर बोलेंगे। चलिए एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं फंडामेंटल थ्योरम। तो ये कहती है फंडामेंटल थ्योरम प्राइम नंबर क्या होती है, प्राइम नंबर वो होती है जिसके सिर्फ दो ही फैक्टर हों, एक तो वो नंबर स्वयं और दूसरा वन। एक तो वो नंबर स्वयं होती है, दूसरा क्या होता है वन। चलिए देखते हैं। और पहली हमारी जो प्राइम है वो क्या होती है टू। टू क्या होता है, सिर्फ टू ही डिजिट से तो डिवाइड होती है, ठीक है, यानी कि तीसरा उनका कोई भी फैक्टर ना हो प्राइम, और जिसका तीसरा फैक्टर हो कंपोजिट। तो वो कह रहा है कोई भी कंपोजिट नंबर यानी कि ऐसी नंबर जिसके तीन दो से ज़्यादा फैक्टर हैं उसको ना प्राइम्स के रूप में लिखा जा सकता है, और and this factorization is unique, और उसका जो फैक्टराइजेशन होगा वो यूनिक होगा apart from the order in which primes factor, यानी कि उनके प्राइम फैक्टर के अगर ऑर्डर्स को चेंज किया जाए तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे देखो थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के प्राइम फैक्टर करो, थर्टी फाइव के प्राइम फैक्टर करो, ये है हमारा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के प्राइम, प्राइम फैक्टर कर रहे हैं, दो से तो कटेगा नहीं, तीन से नहीं कटेगा, चार से नहीं कटेगा, पाँच से काट के देखो सात, सात से फिर से काट दो इसे सात, चलिए यहाँ पे वन आ जाएगा, यहाँ पे वन आ जाएगा, तब तक काटते हैं जब तक वन नहीं आता। चलिए इसके प्राइम फैक्टर हो गए सात और पाँच, तो सात और पाँच को अगर आप पाँच और सात में भी लिख दोगे तब भी अगर इनके प्राइम फैक्टर के रूप में लिखे गए हैं तो इनका जो क्रम होगा वो बिल्कुल मायने नहीं रखता और वो क्या होगा, यूनिक होता है। तो ये है हमारी फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक्स, काफ़ी पूछी जाती है। Every composite number can be express as the product of primes, और इसका जो फैक्टराइजेशन होगा वो सीरियल पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करता। Next fundamental theorem of arithmetics, देखिए कैसे यही है, एक एग्जांपल की मदद समझते हैं। दस सौ बानवे है तो उसे हमने क्या लिखा, फैक्टर किया गया, दो से डिवाइड किया गया, दो से डिवाइड किया गया तो टू यहाँ पे क्या आ गया हमारा फाइव हंड्रेड फोर्टी सिक्स, थ्री से डिवाइड किया गया one hundred eighty two, two से फिर से डिवाइड किया गया नाइन्टी वन, फिर सेवन से डिवाइड किया गया तो कितना गया थर्टीन। तो यहाँ पे ये नंबर्स जो है हमारा टू थ्री, ये thirteen, two three two seven thirteen, ये क्या है, सभी प्राइम फैक्टर्स हैं। ये क्या है, प्राइम फैक्टर्स हैं। इनमें क्रम का कोई मतलब नहीं होगा, चाहे आप इन्हें two three two seven thirteen यानी कि लिख दो, या आप लिखो इसे thirteen into seven into three into two into two, क्रम कोई भी रखो कोई दिक्कत नहीं, ये यूनिक होगा, ये यूनिक फैक्टर होते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे डिस्कस करेंगे लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि जानते हैं कि एलसीएम क्या होता है और एचसीएफ क्या होता है। चलिए देखते हैं। देखिए lowest common multiple LCM, LCM of two numbers is equal to product of terms containing the greatest power of prime factor of two numbers. दो नंबर अगर दी गई हैं आपको तो आप उनके क्या करो, प्राइम फैक्टर कर लो, फिर उसमें जब से जो हाईएस्ट पावर हो, सबसे कॉमन दोनों नंबर में से जो हाईएस्ट पावर हो उसे निकालो और उसको क्या करो, प्रोडक्ट के रूप में रखो और एलसीएम निकालो। The LCM of two number is equal to product of terms containing the greatest power of all prime. सभी ऑल प्राइम नंबर, कोई भी प्राइम फैक्टर को छोड़ना नहीं है, उसकी सबसे बड़ी पावर को लेकर प्रोडक्ट निकालना, वही हमारा एलसीएम होगा और एलसीएम निकालना आपको आता है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, हाईएस्ट में क्या होता है, लोएस्ट, यानी कि एट लीस्ट पावर ऑफ, यानी कि सबसे छोटी पावर ली जाती है, प्राइम फैक्टर्स की सबसे छोटी पावर का प्रोडक्ट लो, वही हमारा एचसीएफ होता है। एचसीएफ को एक नाम और दिया गया है, जीसीडी बोलते हैं, G C D, greatest common divisor, greatest common divisor. The HCF, the HCF of two numbers is equal to the product of the terms containing the least power of the common prime factors of two numbers. Next discuss करेंगे relationship between HCF and LCM of two number. देखिए दो नंबर की, मान लीजिए हमारे पास दो नंबर है, एक ए है एक बी है, तो ये कहती है इनका रिलेशनशिप क्या कहता है, इन दोनों का जो एचसीएफ होगा, इन दोनों का जो एचसीएफ होगा उनका प्रोडक्ट उन दोनों नंबर्स के प्रोडक्ट के बराबर होता है, यानी कि HCF of A and B into LCM of A and B is equal to A into B, यानी कि दोनों इंटीजर्स, दोनों पूर्णांक जो हमारे पास दिए गए थे पॉजिटिव इंटीजर का प्रोडक्ट और उनके एचसीएफ और एलसीएम का जो प्रोडक्ट होगा उसके बराबर होता है। इसका यूज करेंगे, इस कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। चलिए रिमेंबरिंग पॉइंट है, एक बहुत बढ़िया पॉइंट है, देखते हैं इसे। कह रहा है कि कोई भी नंबर अगर पी बाई क्यू के रूप में लिखी गई है, पी बाई क्यू के रूप में लिखी गई है, अगर हमसे कहा जाए कि वो रेशनल नंबर है या नहीं, बिना डिवीजन प्रक्रिया किए हमें बताना है, तो हमें तुरंत चेक करना है, तुरंत चेक करना है कि इस नंबर को डिनोमिनेटर जो इसका दिया गया, पहला काम हमारा होगा, देखेंगे दोनों में अगर कोई कॉमन फैक्टर है। मान लीजिए हमें नंबर दे दिया गया नाइन बटा नाइन बटा ट्वेंटी नाइन बटा फिफ्टी दे दिया गया, चलो फिफ्टी दे दिया गया। हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर कितना है इसका फिफ्टी, हम देखेंगे कि इसका जो डिनोमिनेटर वो टू की पावर एम फाइव की पावर एम के रूप में लिखा जा सकता है कि नहीं। चलो इसको फैक्टर करो, तो इसे करोगे दो गुणे पाँच की पावर दो लिखोगे, यानी कि पच्चीस दूनी पचास हो जाएगा। देखो दो की पावर एम, दो की पावर एक, पाँच की पावर एन, यानी कि दो पाँच की पावर दो है, यानी कि टू और फाइव फैक्टर में, यानी कि डिनोमिनेटर के फैक्टर में सिर्फ टू और फाइव बचना चाहिए। अगर टू और फाइव बस बच रहे हैं तो समझ लीजिए कि वो नंबर रेशनल है, और आपको तुरंत गर्व से यानी घमंड के साथ बता देना है, घमंड तो सबका चूर होता है, मीन्स एकदम बता ही देना है कि नहीं ये रेशनल नंबर है, आप कुछ भी कर लो, लेकिन गलती मत करना, एक पॉइंट है, समझिएगा। मान लीजिए कि लिखा होता nine by nine into seven by fifty into seven, ये लिखा होता अगर इस कंडीशन में, तो सबसे पहला काम आप करते जो कॉमन है उसे काट दो। इसके बाद आप डिनोमिनेटर में चेक करो कि टू और फाइव के अलावा कोई फैक्टर तो नहीं बच रहा। अगर कोई बच रहा है तो उसे तुरंत रेशनल घोषित कर दो। रेशनल अगर घोषित करना है तो टू और फाइव के अलावा फैक्टर, प्राइम फैक्टर्स में कुछ भी नहीं बचना चाहिए। चलिए ये रही आज की क्लास।